खेरलाजी जन्पत पंचायद अंतरगत ग्राम पंचायद साले टेका में सीसी सड़क के निर्मान कारे में सरपंच गंश्याम राउत द्वारा इस्टीमेट के अनुसार कारे नहीं करने के आरोब ग्राम के उप सरपंच एमंपंच द्वारा लगाए गए जन्पत ग्राम पंचायद साले टेका में हो रही सीसी सड़क निर्मान कारे में लागत 11,95,000 लंबाई 400 मीटर में इस्टीमेट के हिजाब से 6 इंची मूरम डालने का है पर सरपंच द्वारा उसी सड़क को खोट कर समतल किया जा रहा है पर मूरम नहीं डाली गई और बताया गया कि एक, तीन, छे का माटेरियल है पर कम मात्रा में डाला जा रहा है जिसे सड़क भविष्य में छोति ग्रस्त होने की संभावना है और सरपंच और सचीव को उप सरपंच द्वारा कहा गया तो उन्होंने कहा कि हम अपनी मर्जी से काम कराएंगे और जानकारी में बता गोड़ में समस्या यह है कि आजू-बाजू की जो मट्टी है खोटके यहीं लेवल कर रहे और जो कि बाहर से मुरूम आना चीए छे इंची मुरूम डालनी रहे मुरूम होना चीए क्योंकि लगबाद 20-25 साल से तो इसी मट्टी में और तीचर से जादना ना हो रहा इस कालोनी का तो इसको बनाए जाए तो कम से कम अच्छे बनाए जाए इस्टिमेट की हिलाफ सिसाथ से बारिस में बहुत तकलिप जा रही है बारिस में गारिया नहीं पाइदन या बच्च जो उसको जाने वाले उनको बहुत परिशने में इतनी घपले स्राही चाल रही है जिसकी हाद नहीं जो मेट होता है मजदूर के पिछे और मजदूर की एक दिन के हाजरी लगती है और मेट लोगों की छे दिन के हाजरी लगती है यह अंधियर इन तो सचिको भी समझ में नहीं जब मेट मजदूर के पिछे है तो मजदूर की एक हाजरी लग रही है और मेट की छे हाजरी तो यह 5 हाजरी का घपलक कहां कर रहा है मेट इसका सरपँच और सचिक जाज करके हमको एक इंप यह किया तो दुन आ पर इस्टीमेट में मुरम आना च यहांने जो रोड को खत के लिए गड़े को भरा जा रहा है और क्या क्या कमिया है और यह मट्रेल में भी कमी है यहां पर मट्रेल है 136 उतना माल नहीं डाला जा रहा है